दीपावली के दिन लोग माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं। इस साल दीपावली 12 नवंबर को है और शुभ संयोग में है। कार्तिक कृष्ण प्रदोष और निशीथ व्यापिनी अमावस्या में 12 नवंबर रविवार को स्वाति नक्षत्र और आयुष्मान के साथ सौभाग्य योग की युग्म संयोग में दीपावली मनाई जाएगी। पटना के मशहूर ज्योतिषविद डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी के अनुसार इस दिन स्थिर लग्न में धन वैभव की कामना से महालक्ष्मी, महासरस्वती, विघ्नहर्ता गणेश, कुबेर की विधिवत पूजा की जाएगी।
दीपावली के दिन जो है वह तीन शुभ मुहूर्त मिल रहे हैं। आप सभी को बताते हुए हर्ष हो रहा है कि प्रदोष रात्रि में कार्तिक कृष्ण अमावस्या तिथि मिलने के कारण दीपावली का जो यह शुभ पर्व है, खुशी का जो पर्व है, यह 12 नवंबर रविवार को मनाया जाएगा। लक्ष्मी पूजन के लिए तीन मुहूर्त मिल रहे हैं। एक जो है सबसे पहला कुंभ लग्न मिल रहा है, जो दिन में बारह बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर दो बजकर सोलह मिनट तक चलेगा और इसी के मध्य पूजा होगा, मतलब कुंभ लग्न में पूजा होगी। और दूसरा सर्वोत्तम जो मिल रहा है, आपको बता दें कि सायंकालीन पाँच बजकर तेईस मिनट से शुरू होगा और समय जो है तीसरा जो है यह ग्यारह बजकर आपको इक्यावन मिनट से लेकर दो बजकर आपको चार मिनट के बीच में यह किया जाएगा। मतलब सिंह लग्न में कंपनी वाले जो बड़े वाले जो लोग जो सिंह लग्न में करते हैं इस समय पूजन करेंगे। तो दीपावली के दिन तीन ही शुभ मुहूर्त मिल रहा है।
पटना से Local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।